अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। अमूल्य रतन, अमूल्य रतन, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज संपूर्ण देश में महंगाई, बेरोजगारी, गरीबी जैसी अनेकानेक समस्याएं दिनों दिन बढ़ती जा रही हैं। सरकार के अनेक प्रयासों के बावजूद भी इन समस्याओं पर काबू पाना अत्यधिक कठिन होता जा रहा है। परंतु जानी जाननहार त्रिकालदर्शी परमपिता परमात्मा हमें इन समस्याओं के मूल कारण से अवगत कराते हैं। इन कारणों और निवारणों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
बस अब आज हम बात करेंगे 11 मई 1983 के महावाक्यों पर। इसका टॉपिक है होली हंस। सब परम पिता परमात्मा युवा वर्ग के प्रति ये महावाक्य उच्चारित कर रहे हैं। परमात्मा कहते हैं कि हर एक श्रेष्ठ आत्मा होली हंस सदा एक बाप दूसरा ना कोई, इसी लगन में मगन आत्माएं, यही स्थिति हंस आसन है। सब इसको थोड़ा स्पष्ट करें कि ये स्थिति हंस आसन कैसे है।
जब हम परमात्मा पिता की याद में, एक ही याद में मगन हो जाते हैं, लगन में मगन जिसको कहते, तो जैसे आत्मा बिल्कुल स्वच्छ बन जाती है, पवित्र बन जाती है। और हंस जो है वो स्वच्छता का प्रतीक माना गया है।
जी।
जब आत्मा परमात्मा की याद में मगन हो जाती है तो उसका हंस आसन बन जाता है, जैसे माना उसकी स्थिति बड़ी पवित्र स्वच्छ बन जाती है। इसलिए परमात्मा कहते हैं जो परमात्मा की याद में एक ही लगन में मगन रहते हैं उनका आसन होली हंस आसन बन जाता है।
जी। हम्म।
पवित्र आत्माएं हैं और हंस भी स्वच्छता और पवित्रता की निशानी है।
जी। परमात्मा कहते हैं कि हर होली हंस ज्ञानी तो आत्मा, योगी तो आत्मा विश्व कल्याणकारी है। हर एक के दिल में दिलाराम बाप की याद समाई हुई है। हर एक अपने वर्तमान और भविष्य को बनाने में लगन से लगे हुए हैं।
ऐसा श्रेष्ठ संगठन सारे कल्प में सिवाय संगम युग के कभी नहीं देख सकते। एक ही परिवार, एक ही लगन, एक ही लक्ष्य, ऐसा फिर कभी देखेंगे?
जब परमात्मा अपने बच्चों को, विशेष करके युवाओं को देखते हैं और संगठित रूप में उनके सामने जब अनेक युवाएं आए हैं तो उनकी विशेषताओं का वर्णन करते हैं कि इतना बड़ा संगठन एक ही परिवार के अंदर विश्व कल्याण की सेवा के सभी निमित्त बने हुए बच्चे, ऐसा संगठन केवल संगम युग पर ही हो सकता है।
जी। जी।
जब सबके अंदर एक जैसी भावनाएं हैं, एक जैसा सेवा का लक्ष्य है, एक के प्यार में एक की लगन में रहने वाले हैं, तो ऐसा पवित्र आत्माओं का संगठन युवा वर्ग का संगम युग पर ही देखने को मिलता है। पूरे कल्प में ऐसा पवित्र सुंदर संगठन नहीं हो सकता। परमात्मा अपने बच्चों की विशेषताओं का वर्णन कर रहे हैं।
हम्म, आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि महंगाई का आधार है चरित्र की महंगाई। जब चरित्र की महंगाई व चरित्र के दुख अशांति की गरीबी मिट जाएगी, तब स्वतः ही सर्वात्माएं धनवान तो क्या, लेकिन राज्य अधिकारी बन जाएंगी। यही शुभ उम्मीदें विश्व की निमित्त आत्माओं को पूर्ण कर दिखाओ, अपने देश को श्रेष्ठ बनाकर दिखाएंगे, ऐसा मालामाल बनाएंगे जो न कोई अप्राप्ति हो और न अप्राप्ति के कारण सर्व समस्याएं हो। यही दृढ़ संकल्प सभी को सिर्फ सुनाओ नहीं, लेकिन परिवर्तन का सैंपल बनकर दिखाओ।
गरीबी केवल धन की नहीं है, लेकिन सबसे बड़ी गरीबी चरित्र की गरीबी है। अगर युवा वर्ग जागृत होकर के चरित्रवान खुद बने और चरित्रवान बनकर के अनेक आत्माओं को चरित्र का ज्ञान दे, चरित्रवान बनाए, तो ये विश्व जो है फिर से धनवान बन सकता है, संपत्तिवान बन सकता है।
जी।
क्योंकि अनेकानेक जो समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं उसका कारण है अप्राप्ति, धन की कमी। परमात्मा कहते हैं वैसे धन की कमी नहीं है हमारे भारत देश के अंदर, लेकिन जो कमी है वो है चरित्र की कमी।
जी। हम्म।
जब चरित्र गिर जाता है तो पैसे का दुरुपयोग होने लगता है। तो परमात्मा हम सबका ध्यान खिंचवाते हैं। मान लो आज कोई पैसा किसी के पास अच्छा है भी तो उसका खर्चा कैसा है? वो शराब के पीछे, व्यसनों के पीछे, कई प्रकार के गलत कार्यों के पीछे अपने पैसे को बर्बाद कर रहा है, इसलिए गरीबी दिखाई दे रही है।
हम्म। जी।
परमात्मा कहते हैं अगर उनको चरित्र का ज्ञान मिल जाए तो चरित्रवान व्यक्ति अपने आप में थोड़े पैसे को भी सही तरह से मैनेज करके अपने को धनवान बना सकता है।
जी।
तो इसलिए संगम युग पर जब परमात्मा युवा वर्ग को विशेष संबोधित कर रहे हैं, कहते हैं आप पहले चरित्र की गरीबी को मिटाने वाले, जो चरित्र से भारत गरीब बना है, अगर आप चरित्रवान बन जाएंगे, दूसरों को चरित्रवान बनाएंगे, तो ये देश फिर से संपत्तिवान धनवान बन जाएगा और कोई भी समस्या यहाँ पर नहीं रहेगी।
जी। परमात्मा कहते हैं कि आप एक एक होलीहंस की पवित्रता की झलक चलन से दिखाई दे। आप सबकी श्रेष्ठ स्मृति की समर्थी नाउम्मीद आत्माओं में उम्मीदों की समर्थी पैदा करे।
क्योंकि युवा वर्ग के अंदर अगर उनकी दृष्टि, वृत्ति, उनका चलना फिरना, चलन जो है वो दिखाई देता है, इसके अंदर प्योरिटी है, पवित्र हैं ये आत्माएं, स्वच्छ हैं, तो उनके चेहरे से भी पता चलता है, उनके चलने फिरने से भी पता चलता है ये बहुत स्वच्छ हैं, पवित्र हैं।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं एक तरफ प्योरिटी की पर्सनैलिटी आपके अंदर से दिखाई दे, दूसरा स्मृति में एक परमात्मा की याद है अगर, तो उसका भी बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है।
हम्म।
इसलिए युवा वर्ग बहुत अच्छी सेवा के निमित्त बन सकता है, लेकिन पहले उसकी चलन में, उसके चेहरे में वो प्योरिटी की पर्सनैलिटी आनी चाहिए।
जी। हम्म। आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि जिनकी बुद्धि में सदा बाबा और सेवा है, वह सहज ही मायाजीत बन जाते हैं। सिर्फ कुमारों को एक बात अटेंशन में रखनी है, सदा अपने को बिजी रखो, खाली नहीं। शरीर और बुद्धि दोनों से बिजी रहो। बिजी मैन बनो, बिजनेसमैन नहीं। जैसे कर्म की दिनचर्या सेट करते हो, ऐसे बुद्धि की भी दिनचर्या सेट करो। अभी यह सोचना है, यह करना है, दिनचर्या सेट होगी तो उसी प्रमाण बिजी हो जाएंगे। बिजी रहने वाले को किसी भी रूप से माया वार नहीं कर सकती।
ये मायाजीत बनने की बड़ी अच्छी विधि है।
जी।
परमात्मा हमेशा कहते हैं आपके पास बहुत बड़ी एनर्जी है, शारीरिक एनर्जी भी है, मानसिक एनर्जी भी है। अगर इसको हम सही रूप से बिजी नहीं करेंगे, सेवा में नहीं लगाएंगे, तो ये कहीं ना कहीं व्यर्थ संकल्पों में, विकल्पों में भटक जाएगी।
जी।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि अपनी एनर्जी को बिजी करो, मन की है, तन की है, जो भी आपके पास शक्तियां हैं उनको सेवा में लगा दो। याद और सेवा, अगर कोई ने ये दो विधियों के आधार से, बुद्धि और कर्म, दो चीज़ें हैं, शरीर से एक कर्म करना है, बुद्धि जो सोचना है, विचार करना है, दोनों को अगर हम बिजी कर देते हैं तो परमात्मा यहाँ बड़ा अच्छा शब्द दे रहे हैं कि बिजनेसमैन सिर्फ नहीं बनो, लेकिन अपने बुद्धि को बिजी करने की दिनचर्या बनाओ, बिजी मैन बनो।
हम्म। जी।
बुद्धि अगर बिजी है, जैसे कर्म के लिए हम प्लानिंग करते हैं, आज हमें ये सारे दिन में कर्म करने हैं, तो कर्म के लिए तो हम प्लानिंग कर लेते हैं कि इस घंटे में ये करेंगे, इसे मिलेंगे, ये कार्य करेंगे, यहाँ जाएंगे।
परमात्मा कहते हैं ऐसे बुद्धि की दिनचर्या को भी सेट करो। क्या सोचेंगे, कौन से सम्मान लेंगे, कैसे हम मनन चिंतन करेंगे। तो अगर सवेरे सवेरे अमृत वेले कोई दोनों बातों की दिनचर्या को सेट कर लेता है और उसी प्रमाण चलता है, मन और बुद्धि को बिजी कर देता है, तो माया को आने का चांस ही नहीं मिलता।
हम्म।
व्यर्थ बातें मन में आती ही नहीं है, उनसे सहज मुक्त हो सकता है। तो ये माया जीत बनने की परमात्मा बच्चों को युक्ति बता रहे हैं।
जी, परमात्मा कहते हैं कि सेवा को सदा आगे बढ़ाते चलो। ऐसे नहीं आज चांस मिला तो कर लिया, या जब चांस मिलेगा तब कर लेंगे। नहीं, जिसके पास खजाना होता है वह कहीं से भी गरीबों को ढूंढ कर भी, ढिंढोरा पिटवा कर भी दान ज़रूर करता है, क्योंकि उसे मालूम है दान करने का पुण्य मिलता है। वह दान तो विनाशी है और स्वार्थ का भी हो सकता है। आप सब तो अविनाशी खजानों के महादानी हो, तो सेवा को बढ़ाओ, रेस करो, महादानी बनो।
कई बार ऐसे होता है कि अगर कोई सेवा के प्रोग्राम बनाए जाते हैं तो हम सेवा करते हैं। अब सेवा का अगर कोई प्रोग्राम नहीं है तो हम सोचते हैं हम क्या करें।
हम्म।
परमात्मा कहते हैं जो दानी लोग होते हैं ढिंढोरा पीट करके भी दान करते हैं। आपके पास अगर इतना खजाना है, ज्ञान का है, शक्तियों का है, तो लोगों को बांटो। दान करोगे तो पुण्य जमा हो जाएगा, पुण्य आत्मा बन जाएंगे। इसलिए ये नहीं कहो सेवा मिलेगी तो कर लेंगे, कोई सेवा रखी जाए, आयोजित किया जाए कार्यक्रम तो मैं भाग लूँगा। परमात्मा कहता है उसकी प्लानिंग करो, अपने पास जो खजाना है बांटने का प्लान करो, और जहाँ भी कोई मिलता है उसको बाबा का कुछ न कुछ संदेश दो, परिचय दे दो।
जी।
जो खजाना अंदर है देते चलो, देते चलो, तो आपका खजाना बढ़ जाएगा, आप पुण्यात्मा बन जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल, परमात्मा कहते हैं कि निश्चय से करो, ऐसे नहीं सोचो धरनी ऐसी है। अब समय बदल गया, समय के साथ धरनी भी बदल रही है। पहले के धरनी की जो रिजल्ट थी वह अभी नहीं। समय वायुमंडल को बदल रहा है, आत्माओं की इच्छा भी बदल रही है। सब आवश्यकता अनुभव कर रहे हैं। अभी समय है, समय के प्रमाण सदा के महादानी बनो। वाचा नहीं तो मनसा, मनसा नहीं तो कर्मणा। कर्म द्वारा किसी आत्मा को परिवर्तन करना यह है कर्मणा। संपर्क द्वारा भी किसी आत्मा को परिवर्तन कर सकते हो, ऐसे सेवाधारी बनो।
परमात्मा हम सबको सेवा की बड़ी अच्छी अच्छी विधियां बता रहे हैं।
जी।
किसी न किसी रीति से आपको सेवा में अपने आप को बिजी करना है।
अगर आप मनसा से नहीं कर सकते हो तो वाचा से करो, वाचा सेवा का अगर चांस नहीं मिलता है तो कर्म से, संबंध संपर्क में जो आत्माएं आ रही हैं उनको कोई ना कोई प्रेरणा दो, अपनी विशेषताओं से सेवा करो। तो सेवा के बहुत सारे रूप हैं।
जी।
शुरू शुरू में जब सेवाएं हम लोग करते थे, जब सेवाओं का प्रारंभ हुआ तो सेवाओं में बहुत सारे विघ्न आते थे, क्योंकि नया ज्ञान है, नई बातें हैं, तो जहाँ जाते थे वहाँ सुनना ही लोग नहीं चाहते थे, सोचते थे कहाँ से ज्ञान आ गया, उस समय विरोध करते थे। परमात्मा कहता अभी उस समय परिवर्तन हो गया, अभी लोग सुनना चाहते हैं, उनकी आवश्यकता है, शांति के लोग प्यासे हैं, भूखे हैं। ऐसे समय पर ये नहीं कहो कि धरनी ठीक नहीं है, धरनी तो बनती जा रही है, परिवर्तन होती जा रही है। आप उस स्थान पर जाओ और किसी न किसी रीति से उनको ज्ञान का संदेश, बाबा का संदेश दे करके आओ। कुछ न कोई विधि अपनाओ। अगर वो नहीं ज्ञान सुन रहे हैं तो मनसा से अच्छे वाइब्रेशन फैलाओ, अच्छे अच्छे शुभ संकल्पों से उस वायुमंडल को चेंज करो।
जी।
तो मनसा सेवा करो या वाचा सेवा करो या ऐसे कोई कर्म करो जो लोगों को सीखने को मिले, प्रेरणाएं मिले।
हम्म।
तो भिन्न भिन्न रीति से सेवा की प्लानिंग करके जहाँ पर भी संदेश नहीं पहुँचा है वहाँ पर परमात्मा का संदेश पहुँचना चाहिए, नहीं आत्माएं वंचित रह जाएंगी और कहेंगी आपने तो मुझे बताया ही नहीं।
जी। हम्म।
भगवान इस धरा पर आए, उन्होंने इतना श्रेष्ठ कार्य किया विश्व परिवर्तन का, आप सब उनके सहयोगी बने, मदद किया, मुझे बताया भी नहीं। तो परमात्मा कहता उलहना किसी का न मिले, इसलिए जो समय मिला है उसमें सबको संदेश दे करके इस सेवा की सब्जेक्ट में भी नंबर आगे ले लो।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि रोज रिजल्ट निकालो, मनसा वाचा कर्मणा क्या सेवा की, कितनों की सेवा की, किस उमंग से सेवा की, यह रोज के रिजल्ट स्वयं ही निकालो, स्वयं और सेवा दोनों की रफ्तार में आगे बढ़ो।
स्वयं माना स्वयं की स्थिति भी बड़ी अच्छे से अच्छी होनी चाहिए। कई बार हम सेवाओं में तो लग जाते हैं लेकिन स्वयं पर ध्यान नहीं देते। स्वयं की अगर स्थिति नीचे ऊपर है, कोई इधर उधर के संकल्प चल रहे हैं, कोई भी प्रकार के अंदर मन के अंदर डिस्टरबेंस है, तो सेवा में सफलता नहीं मिलेगी।
जी।
इसलिए परमात्मा हम सबको कह रहे हैं पहले स्वयं की स्थिति अच्छे से अच्छी बनाओ, अच्छे योग के द्वारा अपने संकल्पों को बहुत पवित्र स्वच्छ बनाओ, उसके बाद आप सेवा करो।
जी।
किसी न किसी रीति से सेवा में अपने को बिजी करो। मनसा से अगर सेवा करेंगे तो भी आत्माओं को खिंचावट होगी, उनको लगेगा मुझे यहाँ से शांति, शक्ति, पवित्रता, खुशी प्राप्त हो रही है। इसलिए किसी न किसी विधि से सेवा करो, लेकिन पहले स्वयं की स्थिति बना करके फिर सेवा में जाएंगे तो सफलता मिलेगी। साथ साथ परमात्मा कहता है कि सेवाएं तो करते हो, लेकिन ये भी चेक करो कि कहने से किया या अपने उमंग उत्साह से किया, किस विधि से किया और उस सेवा की रिजल्ट क्या मिली।
जी।
कई बार हम सेवाएं कर लेते हैं, रिजल्ट पता ही नहीं चलता है। कोई आत्माएं संबंध संपर्क में आती हैं, उनको किस किस प्रकार की उनकी जागृति आई, कितनी उनकी में रुचि पैदा हुई। तो बहुत अच्छी तरह से अपनी प्लानिंग करके अपने उमंग उत्साह को देखो, किस विधि से हमने सेवा की और उस सेवा की रिजल्ट क्या निकली।
जी। परमात्मा आगे माताओं से बात करते हुए कहते हैं कि चाहे निमित्त कहाँ भी रहते हो, लेकिन स्मृति में विश्व सेवा रहे। जैसा लक्ष्य होगा वैसे लक्षण स्वतः आ जाते हैं। लक्ष्य होगा बेहद का तो लक्षण भी बेहद के आएंगे, नहीं तो हद में ही फंसे रहेंगे। सदा बाप की हूँ, बेहद की हूँ, इसी स्मृति में सर्वात्माओं के प्रति शुभ संकल्प द्वारा सेवा करते चलो। मुख द्वारा भी और संकल्प द्वारा भी, दोनों साथ साथ हों। मुख द्वारा किसको भल समझाओ, लेकिन जब तक शुभ भावना का बल उस आत्मा को नहीं देंगे तो फल नहीं निकलेगा। मनसा वाचा दोनों इकट्ठी सेवा हो।
विशेष करके जब परमात्मा माताओं को देखते हैं तो माताओं की अनेक विशेषताएं हैं, लेकिन वो बेहद में नहीं आती, हदों में रहती हैं, अपने परिवार की संभाल करेंगी, घर की संभाल करेंगी।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं बेहद विश्व कल्याण की तुमको सेवा करनी है, इसलिए हदों में नहीं फंस जाओ, बेहद में आओ। और बेहद सेवा करने के लिए दो बातों का ध्यान रखो। पहले मनसा के अंदर बड़ी अच्छे शुभ भावनाएं, शुभ संकल्प हों, फिर वाचा से ज्ञान दो।
जी।
तो अगर बेहद में आकर के जगत माता बन कर के सेवा करेंगी तो ये और ये लक्ष्य रखेंगी कि मुझे अपने शुभ भावना के आधार से और वाचा द्वारा ज्ञान दे करके सेवा करनी है, तो विश्व में अनेक आत्माओं तक आप संदेश देने के निमित्त बन सकेंगे।
जी।
क्योंकि माताएं हद के बंधनों में ज़्यादा रहती हैं। परमात्मा चाहते हैं ये माताएं अगर विश्व कल्याण की सेवा में बेहद में आएंगी तो बहुत फास्ट सेवा हो सकेगी, क्योंकि उनकी अपनी विशेषताएं हैं, उनमें पालना देने की शक्ति है।
हम्म।
अगर वो पालना देने की शक्ति के आधार से ज्ञान देंगी तो सहज लोग स्वीकार करेंगे और शक्तिशाली बन जाएंगे।
परमात्मा आगे टीचर से बात करते हैं। परमात्मा कहते हैं कि निमित्त सेवाधारी, निमित्त कहने से सहज ही याद आ जाता है कि किसने निमित्त बनाया है। कभी भी सेवाधारी शब्द कहो तो उसके आगे निमित्त जरूर कहो। दूसरा, निमित्त समझने से स्वतः ही निर्माण बन जाएंगे और जो जितना निर्माण होगा उतना फलदायक होगा। निर्माण बनना अर्थात फल स्वरूप बनना।
ये दोनों विशेषताएं अगर निमित्त सेवाधारी के अंदर रहती हैं, एक तो जब हम कहते हैं हमें निमित्त बनाया है परमात्मा ने, तो निमित्त समझने से बनाने वाले की याद आती है, उसने इस कार्य के हमें निमित्त बनाया है।
जी। जी।
तो सेवाधारी को पहले तो ये स्मृति रहनी चाहिए हम निमित्त हैं और बनाने वाला वो अलग है।
साथ साथ जब निमित्त समझते हैं तो हमारे अंदर निर्माणता का गुण आ जाता है, क्योंकि कराने वाला वो है, हमें निमित्त बना के करा रहा है, तो कभी भी करने का, कर्तापन का अभिमान नहीं आएगा कि मैंने किया, मैं बहुत अच्छा करता हूँ। परमात्मा कह रहे हैं निमित्त आत्माएं स्वतः निर्माण बन जाती, उनके अंदर ये रहता है कराने वाला तो वो है, हमें तो सिर्फ आगे किया है।
हम्म।
तो इस स्मृति के आधार से एक तरफ परमात्मा की याद बनी रहती है, दूसरी तरफ निर्माणता आ जाती है, तीसरा जिनकी हम सेवा करते हैं उनको बहुत अच्छी प्राप्तियां होती हैं, क्योंकि वो निर्माण चित्त बन करके परमात्मा का संदेशवाहक बन करके हम ज्ञान देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो परमात्मा निमित्त बहनों को, टीचर्स को विशेष कहते हैं, निमित्त शब्द की स्मृति आपको रहनी चाहिए, इससे बहुत प्राप्तियां हैं।
हम्म। साथ ही देखते हैं यदि हम निर्माण नहीं रहते, थोड़ा भी अभिमान आता है, उससे तो हमें नुकसान होता ही है, परंतु एक बोझ सा अनुभव होता है कि मुझे ये करना है और मेरे पास बहुत सारे काम हैं।
कई बार ऐसे होता है कि जब हम निमित्तपन भूल जाते हैं तो समझते हैं ये मेरी जवाबदारी है, और मेरी जवाबदारी है इसलिए उस बंधन को, उस बोझ को महसूस करने लगते हैं कि मुझे करना है, ये काम है, ये काम है। कईयों को ये एक भान रहता है कि इतनी सारी सेवाएं मुझे करनी है। परमात्मा कहता है कराने वाला जब परमात्मा है, आपको श्रीमत मिली है, ये करना है, आप निमित्त भाव से आगे बढ़ो, अपने आप कराने वाला करा लेगा। आप हल्के भी रहेंगे, कोई बोझ भी महसूस नहीं होगा। और बड़े से बड़ा कार्य, हम लोगों का ऐसा अनुभव है, जब ये भान रहता है कि उसका कार्य है, उसने हमें निमित्त बनाया है, हमें हाँ जी करना है, आगे बढ़ना है, तो ऐसे सहज वो कार्य अपने आप सफल हो जाते हैं।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि वर्तमान समय के हिसाब से सेवाधारी की सेवा कौन सी है? सर्व को हल्के बनाने की सेवा, उड़ती कला में ले जाने की सेवा। उड़ती कला में तब ले जाएंगे जब हल्के होंगे। सर्व प्रकार के बोझ स्वयं के भी हल्के और सर्व के बोझ हल्के करने वाले। जिन आत्माओं के निमित्त सेवाधारी बने हैं उन्हों को मंजिल पर तो पहुंचाना है ना, अटकाना व फंसाना नहीं है, लेकिन हल्के बन हल्के बनाना है। हल्के बनेंगे तो मंजिल पर स्वतः पहुंच जाएंगे। सेवाधारियों की वर्तमान समय की यही सेवा है, उड़ते रहो, उड़ाते रहो।
परमात्मा हम सबको कह रहे हैं कि अगर उड़ती कला में उड़ना है, अपनी मंजिल तक पहुंचना है, तो उसके लिए हल्का बनना है।
जी।
हल्का वही बन सकता है जो करते हुए भी अकर्तापन की स्थिति में रहता है। कर्म किया, कराने वाले को समर्पित कर दिया, आपने कराया। तो परमात्मा कहते हैं हल्के बनो और दूसरों को भी हल्के बनाओ।
कोई भी बोझ लेकर के अगर चलता है तो चल भी नहीं सकता है, उड़ना तो दूर की बात है।
जी। हम्म।
परमात्मा हम सबको उड़ती कला में ले जाना चाहते हैं, सब बच्चों को मंजिल पर पहुंचाना है, तो खुद भी हल्के बनो और दूसरों को भी हल्के बनाओ। जो जवाबदारियों का बोझ लेकर के सब बैठे हैं उनको ये स्मृति दिलाओ कि कराने वाला परमात्मा है, ये उसका कार्य है, सब अपने आप अच्छे से अच्छा होगा। आप क्यों चिंता इसकी करते हो, क्यों इसका बोझ उठाते हो?
हम्म।
जब वो निमित्त है, वो हमको निमित्त बनाने वाला है, वो हमारा बैकबोन है, वो हमारे साथ है, तो बोझ लेकर के चलना तो उससे उड़ती कला नहीं हो सकती। इसलिए पहले बोझ को समर्पित करो, हल्के हो जाओ, खुद हल्के बनो, दूसरों को हल्के बनाओ, तो उड़ती कला में पहुंच जाएंगे।
हम्म, वैसे भी देखा जाता है कि हमारी स्थिति हल्की होती है तो हमें देखकर भी अनेक आत्माएं हल्की हो जाती हैं।
हाँ, कई कार्य करते हुए हम अगर हल्के रहते हैं ना, तो ऐसे लगता है तो जैसे कुछ कर ही नहीं रहे हैं, सब कराने वाला बाबा करा रहा है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल भाई साहब, आज हमने समझा कि कैसे हम विश्व कल्याण की सेवा व बेहद की सेवा करते हुए स्वयं को हल्के रखें और अपनी स्थिति को श्रेष्ठ बनाएं। भाई साहब, इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि हमें अपने श्रेष्ठ चरित्र व पवित्रता की झलक और चलन से नाउम्मीद आत्माओं में उम्मीद पैदा करनी है। परमात्मा ने कहा कि जिनकी बुद्धि में सदा परमात्मा की याद और सेवा समाई है, वह सहज ही माया जीत बन सकते हैं। परमात्मा ने कहा कि हमें महादानी बन अविनाशी ज्ञान खजानों का दान करना है और प्रतिदिन मनसा वाचा कर्मणा अपनी सेवा के रिजल्ट को चेक करना है। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
मुख्य सार, एक बात का अटेंशन, शरीर और बुद्धि दोनों से बिजी रहो। बुद्धि की भी दिनचर्या सेट करो। होमवर्क, आप होलीहंस की पवित्रता की झलक चलन से दिखाई दे। अपने जीवन से, कर्तव्य से बाप का परिचय कराओ। किसी को समझाने का फल कब निकलेगा? जब तक शुभ भावना का बल उस आत्मा को नहीं देंगे तब तक फल नहीं निकलेगा।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G.
इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood studio से संपर्क करें।